हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Vidhya Jhansi vlog में। आज के समय में बालों की झड़ती समस्या से हर कोई परेशान है, तो इसके लिए मैं आपके लिए एक उपाय लेकर आई हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए एंड तक। इसके इस्तेमाल से आपके बालों का झड़ना और टूटना पूरी तरह से बंद हो जाएगा और आपके बालों की ग्रोथ भी तेज़ी से बढ़ेगी। जो मैं रेमेडी आपको बताने वाली हूँ, ये देखिए भिंडी है, इसके अंदर इतनी शक्ति है कि ये आपके बालों का झड़ना टूटना पूरी तरह से रोक सकती है। तो आपको क्या करना है, भिंडी को अच्छे से काट लेना है। पाँच से छः भिंडियों को लेकर आप अच्छे से धोकर उसको काट लें और फिर एक बाउल में आपको पानी को अच्छे से गर्म करना है और इस भिंडी को आपको इसके अंदर डाल देना है। जो कटी हुई सारी भिंडी है वो उसके अंदर आप उसको डाल दें। अगर आप महंगे महंगे प्रोडक्ट लगाकर परेशान हो चुके हैं तो भी आपके बालों का झड़ना बंद नहीं हो रहा है, आपके बालों की ग्रोथ नहीं बढ़ रही है और आपके बाल बिल्कुल भी सिल्की शाइनी नहीं हो रहे हैं, तो आप इस रेमेडी को ज़रूर आजमाएं। तो ये देखिए, ये अच्छे से आपको पाँच मिनट लो फ्लेम में अच्छे से आपको बॉईल करना है। तो ये जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो ये देखिए, ये अगर आप अपने बालों में इसका इस्तेमाल करेंगे तो बिल्कुल रामबाण का ये काम करेगी पूरे तरह से आपके बालों में। इससे क्या होगा, इसके लगाने से आपके बाल झड़ेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं और आपके हेयर की ग्रोथ भी बढ़ेगी और आपके बाल बहुत ही सुंदर और शाइनी बनेंगे। तो ये देखिए, इस तरह का एक जेल बन जाएगा भिंडी का। तो ये देखिए, जो भिंडी है वो अच्छे से इसमें बॉईल हो चुकी है, ये जेल के फॉर्म में आ चुकी है। तो अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो ये अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब यहाँ पर गैस को अच्छे से बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ऐसी अमेजिंग रेमेडीज़ को देखने के लिए। तो आपको क्या करना है, अब इस जेल को अच्छे से एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। इसको हम छान लेंगे अच्छे से। आप इसको कपड़े से भी छान सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर इसको छन्नी से छाना है क्योंकि इससे भी अच्छे से छन जा रहा है। आप नहीं तो कोई भी मलक मल का कपड़ा लेकर इसको अच्छे से छान सकते हैं। तो दोस्तों, ये इतना अच्छा उपाय है आपके बालों के लिए, क्योंकि आप महंगे महंगे प्रोडक्ट लगाते हैं और वो आपके बालों में अच्छे से काम नहीं करते हैं और बहुत ही ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है। तो मात्र ये थोड़े से ही पैसों में आने वाली चीज़ आपके बालों में बिल्कुल रामबाण का काम करेगी। तो इससे क्या होगा, आपके बाल बिल्कुल सीधे हो जाएंगे। यानी कि अगर आपके बालों में बिल्कुल भी शाइनिंग नहीं है, बिल्कुल भी जान नहीं है, पूरी तरह से बेजान है, तो इससे आपकी सारी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी। आपको मात्र एक गिलास पानी में ये भिंडी का जेल बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है आपके बालों के लिए, तो आप इसका उपयोग ज़रूर करें। तो ये देखिए, अब मैं इसको आपको बालों में लगाकर दिखाती हूँ। आपको इस तरह से बालों में लगाना है। ये देखिए, इस तरह से आपको पूरे बालों में अच्छे से लगा लेना है।
तो ये आपके बालों को बहुत ही सुंदर बनाएगी। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों अगर आप इसको मात्र दो हफ्ते भी यूज़ करेंगे ना तो आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क दिखेगा, आपको खुद ही इसका पता चलेगा। तो ये देखिए मैंने इसको पूरा बालों में लगा लिया है और अच्छे से मैंने इसको बन बना लिया है। तो अब आपको क्या करना है, इसको दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो जब आप इसको बनाकर अपने बालों में अप्लाई करेंगे तो आप ही खुद ही इसका रिजल्ट आप खुद ही देखेंगे कि आपके बाल कितने सुंदर हो चुके हैं। ऐसा नहीं है कि आपको एक ही बार में किसी भी रेमेडी का रिजल्ट मिले, ऐसा नहीं होता है। आपको क्या करना है, इसको एक से दो हफ्ते जल्दी से जाइए और आप भी इस जेल को बनाकर अपने बालों में अप्लाई कीजिए। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।